स्टॉक्स हो गए हैं आज के ट्रेडिंग बेट्स लेकिन इस वक्त एक अलग ही रफ्तार में इंशॉरंस स्पेस चल रहा है और स्पेशली पी एस्ट्स इंशॉरंस स्पेस और एक ऐसी कम्पनी है GICRE और GICRE के CMD रामस्वामी नराइन भी हमारे साथ बने हुए है आई उनसे से बात करते हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका मिस्टर नारायन हमने देखा कि जिस तरह की रफ्तार इस वक्त आपके स्टॉक में पूरे स्पेस में बनी हुई है क्या बड़े ट्रिगर्स हैं क्योंकि हम इस वक्त वालुएशन को भी कंपेर कर रहे तो प्राइस टूबक वालियो और वन यह फॉरवर्ड है वो अपने पीक वालुएशन लास्ट यर से कहीं जादा उपर हैं बड़े ट्रिगर्स क्या हैं सर क्या बड़ी विजिबिलिटी आपको देख रही है क्यों इतना स्ट्रीट का इंट्रेस्ट है इस वक्त यह हो सकता है कि इंशुरेंस ज्यादा तर लोगों की समझ में आजकल आ रही है यह ऐसा एक इंडिस्ट्री है जहां पर बहुत साल पहले तो कोई स्टॉक से लिस्टेट थी ही नहीं तो शायद ज्यादा किसी ने ट्रैक किया नहीं है अब जाके जब ट्रैकिंग हुआ है त उसको इंशुर करते हैं तो ऑल्वेस यह एक डर लगा रहता है कि यह कंपणी कितने आगे जाएगी कैसे ही करेगी कितने लॉसस ले पाएगी चायद चलते चलते लोगों को वो कॉन्फिडेंस आ रहा है एक दूसरा यह है कि हमारा परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है अ तो पिछले तीन सालों में हमने काफी कुछ इंप्रॉमेंट किया है लास्ट यह हमारी काफी रेकॉर्ड प्रॉफिट्स हुई थी तो अबेसली वो एक बड़ा कॉन्फिडेंस बूस्टर हो जाता है लोगों को लगता है कि यह कंपणी समझ रही है तो वो एक कॉन्फिडे और यह क्रेडिट रेटिंग काफी हमारे लिए इंपोर्टन है क्योंकि GIC 150 देशों में बिसनस करती है इंडिया के अलावा तो उन कंट्री में अगर हमको बिसनस करनी है तो एक इंटरनाशनल क्रेडिट रेटिंग होना बहुत जरूरी है उसके बगैर कोई भी कंट्री की इंटरनाशनल बिसनस काफी अच्छी हो सकती है आगे चलकर तो शायद एक बड़ा बूस्ट है लोगों के लिए वालिट पॉइंट और गुड पॉइंट आपने रेफ्लेक किया जो क्रेडिट रेटिंग सुधरी है इन स्पेसिफिक GICRE की ये एक बड़ा ग्रोध राइवर देख रहे हैं बात ऐसी भी है कि कही न कहीं आपके न्यू प्रॉड़क्ट फाइलिंग है आप अपने डिस्ट रिटर्न वाले प्रॉड़क्स मार्केट में लाना चाहेंगे तो ये न्यू प्रॉड़क्ट को लेकर जिस तरह का एक इनिशेटिव एक स्ट्रॉंग इनिशेटिव दिख रहा है पी एसे उस पेसे वो भी बड़ा रीजन है क्या टेक्नोलोजी को भी अडॉप्शन आफ न प्रॉड़क्स मारी नहीं, not so much GIC जो रिइंशेरंस कमपनी है, but इंशेरंस सेक्टर में कॉस्ट एक बड़ी फैक्टर है क्योंकि उनको डिस्ट्रिबूट करना होता है, उनका जो पॉलिसी है, देश के हर कोने का पोँचाना होता है, तो जितना वो टेक्नोलोजी यूज कर करते हैं कि जो दूसरे देशों में हम बिसनस करते हैं, जो वहां का experience है वो हम यहाँ पे इंडिया में यूज करते हैं, नया products डेवलब करते हैं, नय Maarkets देखते हैं, नई ways of doing business करते हैं, तो यह सब काफी अच्छी बात हैं जो हो रही है और इंडियन मार्केट तो काफी ग् कर रही है, मिनिस्ट्री और रिगलेटर भी अपने तरफ से काफी पुछ दे रहे हैं, गवर्न्मेंट की तरफ से भी काफी पुछ है, तो यह जो एक इंडस्ट्री है, वो काफी बड़ी ग्रोथ की बिगिनिंग में कड़ी है अबी, आगे चलके हर साल आपको यह ग्रोथ दि रखते हैं कि हम उसके पीछे की कहानी, उसके पीछे की ख़वर बताएं, अच्छा कुछ दिनों पहले हमारे पास यह ख़वर थी, कि केंदर सरकार ने राज्यों को चिट्ठी लिखी हो और कहा है कि जो सलक पर जो अनशोर जो वीकल चल रहे हैं, उसको काबो में किया जाए और सारी लिस्ट मंगा कर उसको पूरी तरह से इंशोर किया जाए कि सारे के सारे इंशोरेंस वाले वीकल ही चलें, सर अब आप हमसे जोड़ गए हमसे बातचीत हो रही है, क्या आपको भी इसके बारे में कोई जानकारी है, कुछ आप संकेत दे पाएंगे? जी हम भी, तो ये एक चीज ऐसी है, जो हम काफी दिनों से इसके बारे में बात कर रहे हैं, और फॉर्टुनिटली इसमें सभी लोग मिले हुए हैं, तो केंदर सरकार भी इसमें मिली हुए है, जो हमारी मिनिस्ट्री है, वो इसमें मिली हुई है, रेगुलेटर इस डीपल जा गया है कि जहां पे उनको जाके सब कुछ करना है to ensure that वहां का जो insurance है, काफी अच्छा हो जाए, तो ये चीज हम कर रहे हैं और obviously motor में, it is necessary कि सभी लोग insured हो, mandatory insurance है ये, लेकिन काफी vehicles हैसे हैं, जो insured नहीं है, तो आप सब लोग मिलके, केंदर सरकार हो, state government हो, insurance company हो, regulator हो, ये सब लोग साथ में मिलके अभी एक काम कर रहे हैं कि इन जो motor vehicles हैं, जो insured नहीं हैं, उनको insurance के ambit में ले आए, तो उसमें से insurance companies की volumes भी बड़ेगी, लेकिन more importantly सभी लोग insurance के अंदर आ जाएंगे, तो बहुत बड़ी अच्छी बात हो रही है, बड़ीया सर, आपने बड़े विस्तार से और बड़े ही तारीफ करेंगे आपकी, मतलब कि आपने बिलकुल सफाई से, जो आपको जानकारी है, आपके knowledge में जो चीज़े हैं, बिलकुल बिना किसी लाग लपिट के, आपने हमारे सामने रखी, बहुत शुक्रिया सर आपका आपका हमसे बाक्षियत करने के लिए बड़ा अच्छा लगा